अभी मैं M P P S C दो हज़ार इक्कीस की जो मेंस हो रही है उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कल, जो पेपर था पेपर टू ए पाँच नंबर वाला क्वेश्चन ये था, न्यायिक सक्रियता और न्यायिक अतिविस्तार से भिन्न है, स्पष्ट कीजिए। यानी उसमें डिमांड की जा रही है कि how is judicial activism different from judicial overreach, explain. ठीक है, तो इसका पाँच नंबर का क्वेश्चन है, यानी उनके अकॉर्डिंग हमें इसका आंसर देना है पचास शब्दों में। मैं पचास की जगह ये मान लेता हूँ कि एक पेज में हमें इसका उत्तर लिखना है, तो क्या इसका एक आइडियल आंसर होना चाहिए, है ना। और आपको इसका आंसर बड़ा जल्दी लिखना पड़ेगा, वहाँ पर आपके पास समय भी नहीं है कि आप इसमें क्या कर पाओ कि बहुत ज़्यादा टाइम लेकर के लिख भी पाओ। ठीक है, तो देखो, न्यायिक सक्रियता, न्यायिक सक्रियता और न्यायिक अतिविस्तार, अतिविस्तार को हम अतिक्रमण भी मानते हैं ना, वही शब्दों का हेरफेर है। दोनों ही क्या है, मेरा राइटिंग उतना अच्छा नहीं है, दोनों ही न्यायिक प्रक्रियाओं से संबंधित हैं। जुडिशियल एक्टिविज्म एक तरीके से या जुडिशियल प्रोसीजर से संबंधित है, न्यायिक प्रक्रियाओं से संबंधित हैं या संबंधित होते हैं, ये ज़्यादा सही होगा। बट यहाँ फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे हम, अभी सेंटेंस इनकम्प्लीट छोड़ते हैं, आगे इसको पूरा करेंगे। लेकिन इनमें एक दूसरे से भिन्नता है, लेकिन इनमें एक दूसरे से भिन्नता है या भिन्नता होती है। अब ये दो लाइनें आप लिखना चाहो तो भी ठीक है, अदरवाइज हटा करके नीचे वाले पोर्शन पे डायरेक्ट आ सकते हो। वो क्या है, वही मेजर इसका आंसर है कि न्यायिक सक्रियता न्यायिक विधि के माध्यम से, न्यायिक सक्रियता न्यायिक विधि के माध्यम से समाज में सुधार और न्याय को प्रोत्साहित।
सुधार और न्याय को प्रोत्साहित करती है। आप इसके ऊपर ये सिरोरेखा रहती है, खींच भी सकते हो, छोड़ भी सकते हो, क्योंकि जो कॉपी मिलती है उसकी ये ऊपर वाली लाइन काफ़ी बोल्ड रहती है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसमें। ठीक है, अब एक हो गया। अब न्यायिक अतिविस्तार पर क्या करेंगे, जबकि न्यायिक अतिविस्तार न्यायिक प्रक्रिया के प्रावधानों को ये क्या कर देता है, इग्नोर कर देता है ना, अनदेखा करते हुए विधि के बाहर बलपूर्वक विचारों को लागू करती है। न्यायिक सक्रियता जो थी वो पूरी तरीके से, यानी ये जुडिशियल रूल है, रेगुलेशंस हैं लॉ के, उनकी तरीके से समाज में बदलाव लाती है, न्याय को वो प्रोत्साहित करती है। बट न्यायिक अतिविस्तार ये हो गया कि न्यायिक प्रक्रिया के प्रावधानों को वो इग्नोर कर देगा, प्रोविजन क्या कहता है उसकी बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी इसमें हम बदलाव ले आए, है ना। ठीक, तो आगे एक लाइन और लिखी जा सकती है कि न्यायिक सक्रियता सामाजिक बदलाव लाने का माध्यम है, लाने का माध्यम है, जबकि न्यायिक अतिविस्तार, जो शब्द पूछा है वही लिखेंगे क्वेश्चन। अतिविस्तार दिया है तो अतिविस्तार, अतिक्रमण लिखा है तो अतिक्रमण, विधिक मर्यादाओं के बाहर प्रवेश करता है।
हमारे शब्दों की जो सीमा थी वो सीमा थी कि पचास शब्दों में उत्तर देना है। तो अब आप देखोगे यहाँ पचास नहीं लगभग सौ शब्द हो जाते हैं। ठीक है, तो इसमें शॉर्ट क्या कर सकते थे, शॉर्ट ये कर सकते थे कि ऊपर की ये जो लाइनें हैं बस उनमें थोड़ी बहुत कमी कर सकते हो कि ऊपर की ये कुछ लाइनें हम इग्नोर कर दें और यहाँ से शुरू कर दें कि न्यायिक सक्रियता जो है न्यायिक विधि के माध्यम से समाज में सुधार और न्याय को प्रोत्साहित करती है, जबकि न्यायिक अतिविस्तार न्यायिक प्रक्रिया के प्रावधानों को अनदेखा करते हुए विधि के बाहर बलपूर्वक बलपूर्वक ना भी लिखना चाहो तो इसको हटा देना, विचारों को लागू करती है। न्यायिक सक्रियता सामाजिक बदलाव लाने का माध्यम है, जबकि न्यायिक अतिविस्तार विधिक मर्यादाओं के बाहर, और ये आपका आंसर हो जाता है। तो पाँच नंबर का है, अगर इतना लिखने पर मुझे लगता है चार नंबर जरूर वैल्यूअर को देना चाहिए। तो ये दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था, और वीडियो आप देख सकते हो, उसमें भी मैं बहुत सारी चीज़ें आपके।